गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो? सब अच्छे हो ना? ठीक है, सब बच्चे घर पे अच्छे से रहना। सब बच्चे अपनी अपनी हिंदी व्याकरण की किताब निकालेंगे। उसमें पेज नंबर एटीन। आज हम पढ़ेंगे मात्राएँ। हिंदी भाषा में वर्णों को लिखने के लिए जो चिन्ह बनाए गए हैं, वे चिन्ह मात्रा कहलाते हैं। आप सब बच्चे जैसे क, ख, ग घ लिखते हो ना, च, छ, ज ज, ट, ठ, ड ड तो ये सब वर्ण हैं। लेकिन जब हम इसमें स्वर जैसे आ से आम, ई से इमली, ये सब जब हम मात्रा के रूप में वर्ण के संग लगा देते हैं तो वो बन जाती है मात्रा, है ना। अब आप आगे देखिए, ये हमारे स्वर हैं। ये रेड कलर की इंक से आपको दिख रहा है ना, ये हमारे स्वर हैं। अ, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। मात्राएँ। अ में कोई मात्रा नहीं होती है, है ना। अब आप देखो आ के अंदर मात्रा देखो, आपको ये आ के सामने ये दिख रहा है, एक डंडी दिख रही है ना, ये आ की मात्रा है। तो जब हम क में और हर व्यंजन में, हर व्यंजन के साथ अ जुड़ा हुआ होता है, हर व्यंजन के संग क से लेके ज्ञ से ज्ञानी तक जितने भी वर्ण हैं आप उनको बोल के देखो, सभी वर्णों में आपको पीछे से अ की आवाज आती है, जैसे क, अ, ख, अ। आप सारे वर्ण बोल के देखिए, आपको सब में अ की आवाज आएगी, ठीक है ना। लेकिन जब उसमें मात्रा लग जाती है तो आवाज भी हमारी चेंज हो जाएगी। क प्लस अ क, इससे क्या शब्द बना? कम। अब जब इसमें क में से अ निकाल दिया तो आप सब बच्चे ध्यान से देखो, इसमें नीचे क के नीचे एक डंडी लगी हुई है। ये डंडी हम इसको आपको समझाने के लिए इसको बोल रहे हैं, लेकिन इसको हलंत कहते हैं। जब आप थोड़े से और आगे की क्लास में आओगे ना, तब आप इस चीज को समझोगे कि इसको हलंत कहते हैं। अभी हम आपको, आप छोटे हो इसलिए हम समझाने के लिए इसको डंडी बोल रहे हैं। ये नीचे कोई भी मात्रा नहीं है, आप इसको मात्रा मत समझना, ये आधा अक्षर है। क में जो ये डंडी खिंची हुई है इसका मतलब है ये आधा है, और इसमें जब हमने अ जोड़ दिया तो ये पूरा क बन गया, है ना। और इससे क्या शब्द बना? कम। अब क में हमने जब आ जोड़ा तो बन गया का, आ। तो आप देखो इसमें लास्ट में आ की आवाज आ रही है, काम।
क में जब छोटी की मात्रा जोड़ी तो बन गया कि, और इससे क्या शब्द बना? कितना। क में जब बड़ी की मात्रा जोड़ी तो बन गया की, ई, तो इससे कौन सा शब्द बनता है? कील। क में जब हमने छोटा ऊ जोड़ा तो बन गया कु, कु। इसमें कौन सा शब्द बना? कुल, कुल। और क में जब हमने बड़ा ऊ जोड़ा तो बन गया कू। अब आप डिफरेंस देखिए, छोटा ऊ और बड़े ऊ में डिफरेंस देखिए, उ, ऊ, है ना? छोटे में छोटी आवाज और बड़े में थोड़ी खिंचती हुई आवाज। इससे क्या शब्द बना? कूल। क में जब हमने री की मात्रा जोड़ी तो वो बन गया क्री, क्री। अब आप कृपा, कृपा। अब री की आवाज आ रही है ना, आपने बोला तो कृपा। क में जब हमने ए की मात्रा जोड़ी तो बन गया के, ए, ए की आवाज आ रही है, ए। क में ए जोड़ा तो के, केला। इसी तरीके से ये ऐ, ऐ है। जब क में हमने ऐ की मात्रा जोड़ी तो बन गया कई, कै, कै, कैसा। आप डिफरेंस देखिए, के, ए, आई, अ, कैसा। अब क में जब हमने ओ की मात्रा जोड़ी तो बन गया को, कोयल, को, ओ। क में ओ की मात्रा जोड़ी तो को। इसी तरह आप किसी भी व्यंजन में जोड़ोगे, ग में जोड़ोगे तो गो, घ में जोड़ोगे तो घो। क में अब जब हमने क में औ की मात्रा जोड़ी तो बन गया औ, क, क, औ, कौवा। समझ में आया ना आप सबको? अब आप ये पेज नंबर 19 पर देखिए। र के साथ छोटा उ और बड़ा उ लगने पर वह कैसे ऐसे लिखे जाते हैं। देखो ये र है, इसमें छोटा उ जोड़ेंगे तो ये जो इसकी मात्रा है वो र के पेट में लगती है, र के पेट में लगती है, र के नीचे नहीं लगती है। और र में जब हम बड़े उ की मात्रा जोड़ते हैं तो आप इसमें देखो कैसा डिफरेंस है, इसमें बड़ा उ में गोला बना हुआ है और छोटे उ में गोला नहीं बना हुआ है, और इन दोनों की मात्रा र के पेट में लगती है। र के साथ उ या उ की मात्रा र के पेट में लगती है, उसकी पूंछ, पूंछ मतलब उसके नीचे नहीं लगाई जाती है। आपको समझ में आया ना? आज हम आपको इतना ही पढ़ाएंगे, कल हम पढ़ेंगे इसके नीचे शब्द। ठीक है? Thank you, God bless you.